हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो शेयर के बारे में। वैसे हम बात करेंगे yes bank और आईटीसी, लेकिन मेन फोकस रहेगा आईटीसी के बारे में ही, क्योंकि आईटीसी में जिस तरीके का डेटा इस बार आपको देखने को मिल रहा है वो थोड़ा अलग ही है। मतलब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पर ख़रीदारी देखने को मिल रही है म्यूचुअल फंड्स की। उसके बाद आपको ये पता लगेगा कि आखिरकार ऐसा क्या है, क्या रीज़न है कि म्यूचुअल फंड इतने ज़्यादा बुलिश देखने को मिल रहे हैं। और एक दो म्यूचुअल फंड भी नहीं है, बहुत सारे म्यूचुअल फंड है। पूरा डेटा आप देखना, आपको सब कुछ क्लियरली पता लगेगा। और दोस्तों yes bank, yes bank में वैसे तो मैं भी आपसे हमेशा यही कहता हूँ कि yes bank में आप लॉन्ग टर्म के लिए ख़रीदारी करके चलिए, लेकिन एक इतना बड़ा झूठ फैलाया जा रहा है जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे लोग उस झूठ के चलते फंस सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बस एक बार बोलना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आप देखिए, सबसे पहले मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आईटीसी का फ्रंट पेज। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आज आईटीसी में मामूली सी आपको गिरावट ही देखने को मिली है। इस शेयर में कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ओवरऑल मार्केट में क्या हालचाल है, ओवरऑल मार्केट में किस तरीके से कामकाज आपको देखने को मिल रहा है और किस तरीके से बाकी के शेयर परफॉर्म कर रहे हैं। इस शेयर में बस एक रेंज है 205 से लेकर 215, इसी के बीच इस शेयर ने पूरी साल बिता दी, कुछ भी नहीं हुआ। एक साल में आप देखेंगे तो कोई रिटर्न नहीं देखने को मिले। और लॉन्ग टर्म में अगर आप देखेंगे 5 साल में, तब तो आपको माइनस में और ज़्यादा रिटर्न देखने को मिल रहे हैं। मतलब इन्वेस्टर्स की पूरी तरीके से धज्जियां उड़ा दी हैं इस शेयर ने। अच्छा खासा सब कुछ होता हुआ भी, पूरी न्यूज़ भी अच्छी है, बिजनेस भी अच्छा है, प्रॉफिट भी अच्छी है, रेवेन्यू भी अच्छा है, पूरा क्वार्टर रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा शानदार देखने को मिला था, लेकिन इस शेयर पर कोई फ़र्क पड़ता हुआ दिखाई दिया ही नहीं। अगर आप इसके की मैट्रिसेस देखेंगे तो आप देखिए कि सेक्टर के हिसाब से आज भी ये जो शेयर है इसकी जो वैल्यूएशन है वो बहुत सस्ती है। मतलब अच्छा खासा सब कुछ होता हुआ भी सेक्टर में, अपने सेक्टर में लीडर होते हुए भी, सिगरेट सेक्टर में तो मोनोपोली भी है, लेकिन इसकी जो पी रेशियो है वो सेक्टर का चौवन है और इसका उन्नीस है। मतलब अपने सेक्टर से आधा से भी बहुत ज़्यादा कम। इसकी प्राइस एक्चुअल में जो होनी चाहिए थी वो छः सात सौ रुपये के आसपास होनी चाहिए थी पी रेशियो के हिसाब से, लेकिन है कितनी, दो सौ नौ रुपये। तो दोस्तों आप देख रहे हैं बुरी हालत है, लेकिन फिर भी अभी भी इकहत्तर परसेंट एनालिस्ट बोल रहे हैं कि इस शेयर में हमें पोजीशन बनानी चाहिए। दोस्तों वैसे लगता तो है, वैल्यूएशन देखकर लगता है, बिजनेस देखकर लगता है, लेकिन जब रिटर्न में हद से ज़्यादा टाइम ले चुका है ये शेयर और बिल्कुल भी रिटर्न नहीं दे रहा है, उसमें ऐसा लगता है कि दिक्कत तो कहीं ना कहीं है। वैसे मुझे जहाँ तक लगता है मेन इशू है number of free float shares बहुत ज़्यादा है मार्केट में।
आईटीसी में जब भी हल्की फुल्की भी ऊपर की साइड मूवमेंट आती है तो number of free float share इतने ज़्यादा हो जाते हैं और इतनी झटके से बिकवाली आती है कि शेयर में कुछ नहीं बचता और फिर से इसमें गिरावट ही हो जाती है। तो दोस्तों मेन रीज़न ही यही है, बाकी के और भी रीजंस हैं, लेकिन फिर भी जो एनालिस्ट हैं वो अभी भी बुलिश ही नज़र आते हैं। आपको इस शेयर में ज़्यादातर एनालिस्ट देखने को मिलेंगे जो कहते हैं इसकी प्राइस बढ़ेगी, अभी नहीं तो डीमर्जर में बढ़ेगी। और यही डीमर्जर एक ऐसा शब्द भी आ चुका है आईटीसी के लिए जिसके चलते अब म्यूचुअल फंड हाउसेस भी इसमें खरीदारी बहुत ज़्यादा, वैसे तो आपको पता है म्यूचुअल फंड हाउसेस का फेवरेट शेयर रहता है, इस शेयर ने बहुत सारे म्यूचुअल फंड के रिटर्न ही घटा दिए। बहुत सारे ऐसे म्यूचुअल फंड भी हैं जो इसमें प्राइमरी होल्डिंग रख के बैठे हैं, लेकिन कुछ हो ही नहीं रहा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, इस बार भी म्यूचुअल फंड ने इसमें दबा के खरीदारी करी। आप देखिए अगस्त का डेटा मैं आपके सामने लाया हूँ, आप देखिए। सबसे पहले आप देखिए आईटीसी का अगस्त 2021 का ही डेटा है। सबसे पहले आप डेट देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपको फर्जी डेटा दिखा देते हैं और डे मतलब हो सकता है पिछले साल का ही डेटा दिखा दें, क्योंकि वहाँ पे डेट मेंशन ही नहीं करते और दिखाते ही नहीं कुछ, बस आपसे कह देते हैं ये इस बार का डेटा है और आपको जब दिखाई नहीं देगा तो कुछ पता भी नहीं चलेगा। तो ये हाल है, इसलिए आप डेट पहले चेक कर लीजिए, अगस्त 2021 का डेटा है। अब आप देखिए यहाँ पर कितने सारे म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं जो इसमें खरीदारी कर रहे हैं। सबसे पहला ही नंबर आ रहा है Aditya Birla Sun Life arbitrage fund, बासठ परसेंट तक होल्डिंग बढ़ा दी अपनी। फिर है आदित्य बिरला का ही दूसरा फंड है, इसमें भी होल्डिंग बढ़ाई है। फिर आईसीआईसीआई प्रू का एक है, इन्होंने तो अपनी होल्डिंग्स को डबल से भी ज़्यादा कर दिया, जितनी पहले थी उससे डबल से भी ज़्यादा कर दिया। फिर नंबर आ रहा है कोटक का, इसने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। पराग पारिख का तो ये फेवरेट शेयर है आईटीसी, देखिए आप 20 परसेंट की होल्डिंग बढ़ी है पहले से। फिर India India Bulls blue chip fund है, इसने भी बढ़ाया है। डीएसपी का है, उसने भी बढ़ाया है। Tata retirement saving, India Bulls tax saving, India Bulls equity hybrid, Axis retirement saving, ICICI Pru, ये है सब इन लोगों ने अपनी होल्डिंग्स को इसमें बहुत अच्छी तरीके से बढ़ाया है। सिर्फ दो फंड आपको ऐसे देखने को मिल रहे हैं जिसने करी है इसमें बिकवाली, वो है इंडिया बुल्स का एक निफ्टी फिफ्टी एक्सचेंज ट्रेडेड फंड और दूसरा है इंडिया बुल्स का वैल्यू फंड। इन्होंने इसमें थोड़ी बहुत खरीदारी की जगह बिकवाली करी है। बाकी सभी फंड आप देख रहे हैं बहुत ज़बरदस्त इसमें खरीदारी देखने को मिल रही है। रीज़न डीमर्जर है ओनली, अगर डीमर्जर इसमें होता है, कोई न्यूज़ भी आ जाती है तो इसमें तेज़ी बनती हुई देखने को मिल सकती है, लेकिन तब तक तो इसमें कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन दोस्तों आईटीसी के फंडामेंटल्स देखकर ही सब लोग, ऐसा लगता है सब लोगों को कि इसमें सब कुछ ना कुछ तो हो ही सकता है, लेकिन अलग बात है, वो देखने को मिलेगा आने वाले कुछ दिनों में कि क्या होता है क्या नहीं होता है। लेकिन अब हम एक बार yes bank की भी बात कर ले रहे हैं, जिसमें एक भयंकर झूठ फैलाया गया है। आप देखिए एक वीडियो में बताया गया है कि इस बार की जो अगस्त 2021 की होल्डिंग निकल कर आई है उसमें बहुत ज़्यादा खरीदारी करी है, एसबीआई ने बहुत ज़्यादा खरीदारी करी है और भी म्यूचुअल फंड हाउसेज ने बहुत खरीदारी करी है।
लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं ऐसा कुछ नहीं हुआ है। ये पता नहीं कौन क्यों कर रहा है, मुझे नहीं पता कौन कर रहा है, वो मुझे पता है, लेकिन मैं आपसे नाम नहीं बताऊंगा। लेकिन क्यों कर रहा है वो मैं नहीं जानता, लेकिन ये सब गलत है, ऐसा कुछ नहीं है। आपको मैं डेटा दिखा रहा हूँ, आप देखिए फिर से वही yes bank का ही डेटा है अगस्त 2021 का। इसमें आप देखिए ज़्यादातर म्यूचुअल फंड हाउसेस ने इसमें करी है बिकवाली। आप देख रहे हैं आपके सामने में पूरा डेटा रखा हुआ है, सिर्फ बिकवाली है। दोस्तों वैसे तो मैं भी आपको yes bank के बारे में डेली अपडेट देता ही हूँ और मैं भी आपसे यही कहता हूँ कि yes bank में लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप ख़रीदारी करके चलेंगे तो आपको अच्छा खासा पैसा बनेगा। और मैं अभी भी कह रहा हूँ वो बात कि ऐसा ही होगा, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि मैं आपसे झूठ बोल दूँ, कि मैं आपसे ये कह दूँ कि सब इसमें ख़रीदारी ही कर रहे हैं बस और कुछ नहीं हो रहा, कि म्यूचुअल फंड अगर इसमें बेच रहे हैं तब भी मैं आपसे बोलूँ कि इसमें ख़रीदारी कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। मैं अपनी ओपिनियन दे सकता हूँ कि मुझे क्या लगता है किसी शेयर में, लेकिन मैं झूठ नहीं फैला सकता। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि yes bank का सिनेरियो जो है वो मैं आपसे रियलिटी शेयर कर रहा हूँ कि म्यूचुअल फंड ने इस बार इसमें जो पिछला महीना बीता है अगस्त 2021 का, उसमें करी है बिकवाली, ना कि खरीदारी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, लेकिन जाने से पहले मैं बताना चाहूँगा, अगर आप मेरे प्राइवेट टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं जिसमें मैं आपको ऑप्शन से डेली बेसिस पर 1000 से 1500 की प्रॉफिट कैसे बुकिंग करनी है ये सिखाता हूँ कम्प्लीटली फ्री में, तो आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए दो लिंक Zerodha या Upstox किसी में से भी एक में जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें अपना demat account खुलवाना है। आप डायरेक्टली मेरे प्राइवेट टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे। लेकिन अगर आप मेरे दिए गए लिंक से Upstox में अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको मिलेगा छः सौ रुपये का ज्वाइनिंग बोनस इंस्टेंटली। तो चलिए दोस्तों, thank you.